हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ छाया और मेरे किचन में आपका स्वागत है। आज हम हरे मटर का बहुत ही कम तेल का यूज़ करके बहुत ही टेस्टी और हेल्दी नाश्ता बनाएंगे। इसे आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एक कप सूजी लेंगे, आधा कप बेसन। अब हम इसमें डालेंगे थ्री फोर्थ कप फ्रेश गाढ़ा दही, थोड़ा सा पानी डालेंगे। पानी अभी हमें ज़्यादा नहीं डालना है और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें आधा कप पानी डालेंगे और इसे फिर से अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इसे ढककर आधे घंटे के लिए अलग रख देंगे और हम बाकी की तैयारी करेंगे। अब हम लेंगे एक छोटा ग्राइंडिंग जार और इसमें डालेंगे थ्री फोर्थ कप fresh matar के दाने। इस नाश्ते में हमें फ्रेश मटर का ही यूज़ करना है, फ्रोज़न मटर का इस्तेमाल नहीं करना है। अब हम इसमें डालेंगे तीन छोटी साइज़ की हरी मिर्च, चार लहसुन की कली, एक इंच अदरक। सभी को हम हल्का दरदरा रखते हुए पीस लेंगे। हमें इसे ज़्यादा बारीक या ज़्यादा मोटा रखते हुए नहीं पीसना है। तो इस प्रकार से मटर को हमने पीस लिया है। अब हम गैस ऑन करके पैन में वन टेबल स्पून तेल डालेंगे। तेल के गर्म होने के बाद अब हम इसमें डालेंगे वन टीस्पून जीरा, एक छोटे साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज को हमें ज़्यादा नहीं भूनना है, केवल प्याज का हल्का सा कलर चेंज हो जाए। तो प्याज का जैसे ही कलर चेंज होगा तो अब हम इसमें डालेंगे वन टेबल स्पून जितने मटर के दाने। आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। साथ में डालेंगे मटर का पेस्ट जो हमने बनाकर रखा था। स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे और अब हम इसे दो से तीन मिनट लगातार चलाते हुए भून लेंगे। दो से तीन मिनट भूनने के बाद अब हम इसमें डालेंगे टू से थ्री टेबल स्पून ग्रेटेड गाजर, टू से थ्री टेबल स्पून जितनी शिमला मिर्च बारीक कटी हुई। सभी को अच्छे से मिक्स करेंगे और गैस की फ्लेम को हम बंद कर देंगे। मटर का मसाला बनकर तैयार है। अब हम इसे सूजी वाले मिश्रण में डालेंगे। अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया, थोड़ा सा नमक डालेंगे। नमक हमने मटर वाले मसाले में भी डाला है तो नमक हमें कम डालना है। अब हम इसमें डालेंगे one teaspoon red chilli flakes. सभी को अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो बेटर अभी गाढ़ा है तो अब हम इसमें वन फोर्थ कप जितना पानी और डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे।
तो बेटर बनकर तैयार है। अब हम इसमें वन टीस्पून इनो डालेंगे। इनो को एक्टिव करने के लिए एक चम्मच पानी डालेंगे और इसे हल्के हाथों से मिक्स कर देंगे। इनो डालने के बाद बेटर को हमें ज़्यादा नहीं फेंटना है और ना ही बेटर को हमें रेस्ट देना है, तो तुरंत हम नाश्ता बनाएंगे। गैस ऑन करके पैन में वन टीस्पून तेल डालेंगे। तेल में थोड़ा सा सरसों और थोड़े से तिल डालेंगे और इसे चारों तरफ अच्छे से फैला देंगे। अब हम इस पे बेटर डालेंगे और बेटर को अच्छे से फैला देंगे। और अब हम इसे ढककर लो फ्लेम पर चार से पाँच मिनट तक पकने देंगे, जब तक कि ये ऊपर से ड्राई नहीं हो जाता। आप चाहें तो इस नाश्ते को पैनकेक के मोल्ड में भी बना सकते हैं। मोल्ड को ऑयल से ग्रीस करेंगे, थोड़ा सा सरसों और तिल डालेंगे। अब हम थोड़ा-थोड़ा बैटर चारों मोल्ड में डालेंगे और अब हम इसे लो फ्लेम पर ऊपर से ड्राई होने तक पकने देंगे। चार से पाँच मिनट बाद पेन वाले नाश्ते को चेक करेंगे। ऊपर से ड्राई हो गया है तो हम इसे पलट देंगे। और फिर से इसे ढककर तीन से चार मिनट तक पकने देंगे। थोड़ी देर में पेनकेक वाला नाश्ता भी ऊपर से ड्राई हो गया है तो इसे भी हम पलट देंगे और दोनों साइड से गोल्डन कलर आने तक हमें इसे सेकना है। तीन से चार मिनट बाद पेन वाले नाश्ते को हम निकाल लेंगे। पेनकेक वाला नाश्ता भी दोनों तरफ से अच्छे से सिक कर तैयार है तो इसे भी हम निकाल लेंगे और इसी प्रकार से बाकी का नाश्ता बनाकर तैयार करेंगे। बहुत ही हेल्दी और टेस्टी नाश्ता बनकर तैयार है। इसे आप हरी चटनी या किसी भी डिप के साथ सर्व कर सकते हैं। इस रेसिपी को आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.